नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे एनटीपीसी भर्ती का अभी फेज वन का एग्ज़ाम है वो 28 दिसंबर से लेकर वो 13 जनवरी के बीच चल रहा है। यानी दोस्तों अभी आपका एग्ज़ाम चल रहा है, अभी दो दिन आपका एग्ज़ाम और बचा है, यानी लगभग आपका फेज वन का एग्ज़ाम है वो दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। आपको सभी चीज़ें पता चल रही होगी कि कैसा पेपर का लेवल आ रहा है, कितना पेपर है वो इजी आ रहा है या मॉडरेट आ रहा है या हार्ड आ रहा है, क्या चीज़ें आपकी यहाँ फेज वन में आपको देखने को मिल रही है। और बाकी दोस्तों आपने जो पिछला पेपर हुआ था, यानी अगर प्रीवियस ईयर के पेपर से इसको कंपेयर करें तो उसका भी लेवल आपको पता चल गया होगा कि कितना लेवल में आपको है यहाँ इजाफा देखने को मिला है या कमी देखने को मिली है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि आपका सी बी टी वन में कितना आपके लिए सेफ स्कोर रहेगा, यानी आप सी बी टी टू की तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कितनी आपकी अटेंडेंस रह रही है, इसके अलावा आपका पेपर का लेवल क्या आ रहा है, कितने नंबर आपके नॉर्मलाइजेशन में है वो बढ़ सकते हैं, क्या आपका यह मेथड है वो रेलवे में नॉर्मलाइजेशन का रहता है, कितने नंबरों में आपको है या बढ़ोतरी देखने को नॉर्मलाइज मार्क्स में मिल सकती है। पूरी जानकारी, कंप्लीट जानकारी दोस्तों इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो बिना स्किप के इस वीडियो को दोस्तों आप अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करें, अपने साथी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार दोस्तों रेलवे के साथ साथ जो भी आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होती है उससे संबंधित जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। तो दोस्तों बिना वक्त गंवाए हैं एक एक चीज़ें हैं पूरा डिटेल के साथ, पूरा एनालिसिस के साथ हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों हम शुरू कर लेते हैं आपकी अटेंडेंस से। यानी दोस्तों अटेंडेंस की बात करें तो 28 दिसंबर से आपका पेपर जब शुरू हुआ तो आपके फेज वन में जो सेंटर आए थे वो काफ़ी पास पास आए थे, यानी आपकी बात करें तो लगभग के है आपके होम स्टेट में ही आपको सेंटर देखने को मिले होंगे। तो उससे भी आपको आइडिया लग गया होगा कि मैक्सिमम स्टूडेंट ने है यहाँ एग्ज़ाम है वो दी है, यानी एग्ज़ाम में मैक्सिमम स्टूडेंट है वो बैठे भी हैं। तो अगर अटेंडेंस की आपकी फेज वन की बात करें तो एवरेज हम अटेंडेंस की बात कर रहे हैं तो 60 से आपकी 65% है वो अटेंडेंस दोस्तों अभी तक रह रही है। यानी अगर बात करें तो 23 लाख अभ्यर्थियों का आपका एग्ज़ाम है वो फेज वन में होने वाला है, उसमें से लगभग 15 लाख अभ्यर्थी है इस बार एग्ज़ाम में बैठेंगे। अगर बात करें दोस्तों अटेंडेंस के अलावा आपकी लेवल की, एग्ज़ाम का लेवल क्या रहा, अगर दोस्तों पिछली एनटीपीसी भर्ती के एग्ज़ाम के लेवल की बात करें तो इससे काफ़ी ज़्यादा वो है वो ऊपर था। अभी दोस्तों बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिली है। बहुत सारे अभ्यर्थियों का कहना था कि आपकी इसमें साइंस अच्छी खासी आती है, मैथ का लेवल भी अच्छा रहता है। जब एग्ज़ाम शुरू हुआ तो उसमें देखने को ये मिला कि काफ़ी इजी लेवल था, तो उस टाइम आपके अटेम्प्ट ही बहुत ज़्यादा देखने को मिले। परंतु दोस्तों जैसे जैसे आपका एग्ज़ाम आगे बढ़ा तो आपका लेवल है वो इजी से मॉडरेट हुआ है।
यानी दोस्तों कुछ इजाफा है वो उसके लेवल में अभी देखने को मिला है। अभी आपका रिसेंटली है वो सात आठ नौ और आपका जो अभी एग्ज़ाम हुआ है उसमें लेवल है वो अप हुआ है, यानी ज़्यादा हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपका हाँ एग्ज़ाम का लेवल तो बढ़ रहा है, परंतु दोस्तों आपको यहाँ बात करें फ़ेज़ टू की, फ़ेज़ थ्री की, जो भी आपके आपके फेज़ होने वाले हैं उसमें आपको समय भी आगे के अभ्यर्थियों को ज़्यादा मिलेगा। यानी दोस्तों आपका जो कट ऑफ रहेगा वो कंप्लीट आपका जो भी रेलवे के स्टूडेंट एग्ज़ाम देंगे उनका एक ही रहने वाला है, यानी आपका फेज़ वन का कट ऑफ अलग नहीं रहेगा, फेज़ टू का आपका कट ऑफ अलग नहीं रहेगा, फेज़ थ्री का सभी का अलग अलग कट ऑफ नहीं रहने वाला है। जितने भी बच्चे आपके कितने सत्तर अस्सी लाख जितने भी बच्चे एग्ज़ाम देंगे उनका कंप्लीट कट ऑफ आपका नॉर्मलाइज होगा। उसके बाद में आपको कट ऑफ है वो फाइनल आपका जो भी फेज होगा उसके बाद में आपको देखने को मिलेगा। परंतु दोस्तों जो आपकी कट ऑफ होगी वो दो लेवल पर डिसाइड होगी। यानी दोस्तों कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो ट्वेल्थ पास है जिन्होंने अप्लाई किया है, कुछ पोस्ट आपकी ट्वेल्थ के लिए है, बाकी पोस्ट दोस्तों आपकी है ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए है, तो उनका सी बी टी टू भी होने वाला है। तो उसकी तैयारी भी कई अभ्यर्थी अभी से जुट गए हैं कि उनको एटलीस्ट पता है कि आपका कितना स्कोर है वो कर पाएंगे। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कि कितने लोग अटेम्प्ट है वो कितने कर रहे हैं। अगर दोस्तों बात करें हमारे जो एनालिसिस हुआ है उसके हिसाब से, तो दोस्तों यहाँ आपका है जो सबसे ज़्यादा अटेम्प्ट हुए हैं वो 60 से लेकर है दोस्तों 80 के बीच में हुए हैं। यानी दोस्तों ये सबसे अच्छा आपका क्राइटेरिया रहा, जो आपका पेपर का लेवल कम था तो 80 के लगभग दोस्तों अटेम्प्ट कर रहे थे। उसके बाद में 65 70 तक अटेम्प्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों ने है वो किए हैं। उनका लेवल के हिसाब से उनका नॉर्मलाइज मार्क्स बढ़ेगा या कम होगा वो आगे की चीज़ है, परंतु जैसा जैसा लेवल बढ़ा उसी हिसाब से अटेम्प्ट भी आपके कम होते गए। तो यहाँ की बात करें तो लगभग यहाँ 40 परसेंट स्टूडेंट ने यहाँ 40 से अगर बात कर लें 50 की, तो इतने ही अटेम्प्ट है वो लगभग अभ्यर्थियों ने किए हैं। आपने कितने अटेम्प्ट किए, आपके कितने नंबर आ सकते हैं, वो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब दोस्तों हम आपकी कट ऑफ की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम आपको सिर्फ और सिर्फ बिना नॉर्मलाइज यानी आपको हम रो मार्क्स है बताने वाले हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन रेलवे का एक अलग होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा उछाल आपको 20 से 30 नंबर भी देखने को मिले होंगे। पिछली जो आपकी रेलवे ग्रुप डी की भर्ती हुई थी उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको नंबर बढ़े हुए मिले। तो दोस्तों ये रेलवे पर डिपेंड करेगा कि क्या चीज़ें क्या चीज़ें आपकी कैलकुलेट उसमें होने वाली है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आपकी यूआर से यानी जनरल से। तो दोस्तों जनरल का हम आप आपकी बात करें सेफ स्कोर की जो सी बी टी टू के लिए आपकी रह सकती है, तो दोस्तों ये रह सकती है आपकी सिक्सटी लगभग 62 से आपकी 67 तक आपका रो मार्क्स हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि कई शिफ्ट में लेवल इजी था और कई शिफ्ट में आपका थोड़ा सा लेवल है वो अब भी था। तो ये फेज वन के लिए है। बाकी दोस्तों इसमें आपको कुछ इजाफा यानी कुछ एक दो नंबर एक्स्ट्रा भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि आपके अलग अलग आरआरबी की अलग अलग आपके स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दी है, यानी कहीं आपका है स्टूडेंट ने कम एग्ज़ाम दी है तो कहीं ने ज़्यादा दी है, तो उसके हिसाब से आपका नॉर्मलाइज होगा। तो ये आपकी 60 से आपके 69 आप मान के बीच में लेके चल सकते हैं। अगर दोस्तों ओबीसी की हम बात कर लेते हैं तो ओबीसी में आपके ज़्यादा कट ऑफ नहीं डिफरेंस रहेगा जनरल और ओबीसी की। तो यहाँ की दोस्तों बात करें तो 58 से आप 65 के बीच में दोस्तों यहाँ बात कर सकते हैं। यानी दोस्तों इतना आपका रो स्कोर होगा, यानी आपके अभी ठीक हो रहे हैं, क्योंकि एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग भी इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती है, तो उसके हिसाब से आपकी कट ऑफ में भी काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल सकता है। अगर दोस्तों एससी की बात करें तो एससी की भी एक आपकी कट ऑफ है वो काफ़ी कम नहीं रहने वाली है। यानी दोस्तों बात करें तो अगर आपके लगभग यहाँ तिरपन से लेकर वो आपके सत्तावन अट्ठावन तक आपके रो मार्क्स होंगे तभी आपका यहाँ सिलेक्शन है वो आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों एसटी की बात करें तो एसटी में भी आपका लगभग है वो आपका 50 से लेकर लगभग आपका बावन तिरपन तक आपका अगर रो स्कोर है तो आपको सी बी टू की तैयारी है वो आज से ही स्टार्ट कर देनी चाहिए। बाकी आपकी शिफ्ट पर डिपेंड करेगा, एवरेज आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं आपकी शिफ्ट में, कितना इजी पेपर रहा, कितना टफ रहा, वो सारी चीज़ें हैं आपकी नॉर्मलाइज मार्क्स पे डिपेंड करने वाली है। परंतु दोस्तों ये चीज़ है कि अगर आपके सेफ स्कोर के आप आसपास हैं, ऊपर ऊपर हैं थोड़े बहुत या एक दो नंबर नीचे हैं, तो आप आज से ही सी बी टू की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा आपको समय है वो मिलने वाला है। अभी कई फेज में आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, उसके बाद में आंसर की, उसके बाद में आपके यहाँ कई चीज़ें होने वाली है, तो आपको टाइम मिलेगा, तो आज से ही आप है सी बी टू की तैयारी दोस्तों स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी, आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।